ओके डियर स्टूडेंट्स, तो अब हम लोगों ने प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर पढ़ लिया और पीएच का मतलब समझ लिया, लॉग कैसे लेना है, एंटी लॉग कैसे लेना है और उन पर बेस्ड कुछ सिंपल प्रॉब्लम्स हमने किए। Now we are in a comfortable position to start with the most important part of this chapter and that is pH calculation. अब पीएच कैलकुलेशन हम लोग एक बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से पढ़ेंगे। जितने भी अलग-अलग टाइप की वैरायटीज पॉसिबल हैं, एसिड में अलग-अलग, बेस में अलग-अलग, वो सब मैं आपको एक-एक करके पढ़ाने जा रहा हूं। So just keep going with the flow and keep watching Exam Byte videos, right? So सबसे पहले हम लोग पढ़ने जा रहे हैं number one, that is pH calculation for SA, and when I say SA, I mean a strong acid. अब भाई सबसे पहले ये बताओ Strong एसिड क्या होता है? Strong एसिड वो एसिड है जो कि 100% डिसोसिएट करता है वाटर में, है ना। ये सारे सॉल्यूशंस हमारे हमेशा वाटर में होंगे। pH calculation for a strong acid solution and all our solutions will always be aqueous solutions only. इसीलिए मैंने वाटर की प्रॉपर्टीज आपको बहुत डिटेल में पढ़ाई थी, ठीक है। तो pH calculation for strong acid solution. अब सबसे पहली बात, what is a strong acid? देखो Strong एसिड वो एसिड है जो 100% पूरी तरह से डिसोसिएट करता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल HCl। अब HCl को तुम पानी में अगर मिलाते हो तो ये 100% डिसोसिएट करता है और बनाता है H plus aqueous plus Cl minus aqueous, ठीक। इसी तरह से HBr, ठीक है, HBr aqueous, इसको तुम पानी में मिलाते हो, ये 100% डिसोसिएट करता है और बनाता है H plus aqueous plus Br minus aqueous, ठीक है, पूरा 100% डिसोसिएशन होता है, ठीक है। और इसीलिए तुम देखोगे कि कभी भी किसी Strong एसिड का, क्योंकि ये रिएक्शन तो ऑलमोस्ट कंप्लीशन पे जा रही है, तो अगर ये ऑलमोस्ट कंप्लीशन पे जा रही है तो तुम इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट नहीं डिफाइन कर पाओगे। जैसे अगर तुम K लिखने की कोशिश करोगे तो K लिखोगे H plus, जैसे सपोज करो, है ना, हाइपोथेटिकल, अगर मैं एक बार K लिख भी दूं तो K मैं लिखूंगा concentration of H plus into concentration of Br minus upon concentration of HBr, ये फॉर्मूला मैं लिखूंगा Ka का, ठीक है। इसको हम लोग एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट भी बोलते हैं। लेकिन बेटा HBr का तो कंसंट्रेशन जीरो ही है, ये तो कुछ है ही नहीं, यहाँ पे जीरो डालोगे तो बेसिकली ये एक अनडिफाइंड एक्सप्रेशन हो जाएगा। तो सबसे पहले तो ये समझो कि कभी भी Strong एसिड का प्रॉब्लम रहेगा तो वहां पर कभी भी आप देखोगे कि के के बारे में कोई बात नहीं हो रही है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की कोई बात नहीं हो रही है। क्यों नहीं हो रही है? क्योंकि वो डिसोसिएशन 100% हो रहा है, इसलिए we never define the value of K A for a strong acid in water. इनका डिसोसिएशन वाटर में 100% है। ऐसा नहीं है कि दुनिया में हर सॉल्वेंट में 100% है, बट हमें अपनी सारी पढ़ाई जो है वो वाटर में करनी है। तो इन सब एसिड्स का, इन सब एसिड्स का जो के का वैल्यू है that is not defined in water, क्योंकि वहां पे एच बी आर है ही नहीं, वो जीरो को अप्रोच कर रहा है। इसी तरह एच सी एल लिखोगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, तो इनका डिफाइंड नहीं है, ठीक है। तो इसलिए कभी भी इनके के के बारे में कोई डिस्कशन नहीं होगा। और ऐसे याद रखो पांच छह ही एसिड्स होते हैं, है ना, उनके नाम भी बिल्कुल याद कर लो अभी से, H C L, H B R, H I, H N O three, H C L O four and H two S O four, ठीक है। ये यही पांच छह एसिड्स जो हैं इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं, that is they are strong acids in water. And when I say strong acids I mean to say that they dissociate 100%, complete dissociation, right. तो अब देखो यहां पर क्या होगा कि अच्छा एच टू एस ओ फोर के बारे में हम लोग बात करें तो एच टू एस ओ फोर के लिए, जैसे एच टू एस ओ फोर क्या डायप्रोटिक है तो दो स्टेप्स में डिसोसिएट करेगा। अब दो स्टेप्स में डिसोसिएट करेगा तो पहला वाला एच प्लस तो 100% आता है, दूसरा वाला पूरी तरह से 100% नहीं आता है, बट कई बार प्रॉब्लम्स में अगर कुछ नहीं दिया रहता है तो हम लोग दोनों स्टेप्स को ही कंप्लीट मान लेते हैं। वैसे पूरी तरह से 100% स्ट्रिक्टली स्पीकिंग ये बात सही नहीं है, बट बहुत सारे प्रॉब्लम होंगे वहां पे एच टू एस ओ फोर को पूरी तरह से दोनों एच प्लस देने वाला दोनों स्टेप कंप्लीट मान लिए जाते हैं। ये मतलब मैं आपको पहले बता चुका हूं, ठीक है। So now let us say I ask you, I give you a very simple problem कि मेरे पास एक 10 raise to the power minus two molar H C L का सॉल्यूशन है, ठीक है। We are now beginning with the problems. तो मैं बोलूं कि चलो बेटा इसका पीएच बताओ। अच्छा अब देखो इसका पीएच हम कैसे बताएंगे। देखो एच सी एल एक Strong एसिड है तो 100% डिसोसिएट होने वाला है, और साथ ही साथ एच सी एल एक मोनोप्रोटिक एसिड भी है, तो मोनोप्रोटिक एसिड है तो जितना एच सी एल का मोलैरिटी होगा उतना ही एच प्लस का भी मोलैरिटी हो जाएगा। तो I can say कि यहां पर H plus की मोलैरिटी होगी 10 raise to the power minus two molar, and if H plus की मोलैरिटी अगर 10 की पावर माइनस टू होगी तो माइनस लॉग लेके पीएच हम बहुत आराम से बता सकते हैं, दो आ जाएगा, which is a fairly simple problem. I hope ये इलस्ट्रेशन सबको समझ में आया होगा। Let us move ahead.
नेक्स्ट मान लो मैं आपको बोलूं कि 10 raise to the power minus four molar HCl का पीएच बताओ, ठीक है। So again by the same logic, HCl is a strong acid, it will dissociate 100% और मोनोप्रोटिक है, एक से एक H plus बनाएगा, तो जो HCl की मोलैरिटी है वही H plus की भी हो जाएगी। So H plus in this solution, in this aqueous solution will be 10 raised to the power minus 4 molar, and if H plus is 10 raised to the power minus 4 molar, we can find out the pH by taking minus log, ये आ जाएगा 4 के बराबर, ठीक है। ये दो हमने बहुत सिंपल सिंपल एग्जाम्पल लिए, ठीक। आपको लग रहा होगा सही तो बहुत आसान है, so that is true, it is actually very easy. Let us just keep following, है ना, keep watching. Let us take some more examples. Next let's say मैं आपको बोलूं कि सी पार्ट में I have 10 raise to the power minus 4 molar H2SO4 solution, ठीक है। 10 raise to the power minus 4 molar H2SO4 solution, और मैं बोल रहा हूं इसका पीएच बताओ, और मान लो कि इसके दोनों स्टेप स्ट्रांग हैं, है ना। ऐसा कई बार इस, इस तरह के सवाल हों जब कुछ के वगैरह की बात नहीं हो रही हो, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की बात नहीं हो रही हो, तो दोनों स्टेप H2SO4 के स्ट्रांग मान लिए जाते हैं कि उससे दोनों H plus पूरी तरह से आ रहे हैं, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, बोलते हैं सर देखिए H2SO4 diprotic है, तो डायप्रोटिक है तो इसका जल्दबाजी में आंसर 8 दे देते हैं। अब 8 तो आंसर बिल्कुल गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा भाई? एसिडिक सोल्यूशन को तुम बेसिक बोल दे रहे हो, है ना, पीएच 7 से ज्यादा बोल दे रहे हो, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या करोगे, तो H2SO4 का सोल्यूशन है तो ये डायप्रोटिक है, है ना, और मान लो दोनों स्टेप्स पूरे कंप्लीट हुए, अगर कुछ के नहीं मेंशन्ड है तो तुम दोनों स्टेप कंप्लीट मान सकते हो। अगर प्रॉब्लम में कहीं पर भी के नहीं दिया हुआ है तो इसका मतलब Strong एसिड की तरह मान करके दोनों स्टेप्स तुम पूरी तरह से मान सकते हो। तो डायप्रोटिक है तो एक मॉलिक्यूल से यहां दो H plus आने वाला है, राइट। अब अगर दो H plus आएगा तो H2SO4 की जो मोलैरिटी है, H plus की मोलैरिटी उसकी डबल होगी, क्योंकि एक से दो H plus बनाएगा। तो H plus की molarity will be how much? It will be 2 into 10 raise to the power minus 4 molar. और अब पीएच निकालने के लिए आपको इसमें माइनस लॉग लेना पड़ेगा, और माइनस लॉग लोगे तो it will be 4 minus of log 2, which will be equals to 3.7, right? So this will be your answer. और खुद आपको नेचुरली भी ये सोचना चाहिए था कि जो बच्चे आंसर 8 दे रहे हैं, अब देखो 10 की पावर माइनस चार मोलर HCl का पीएच तुमने 4 बोला, तो 10 की पावर माइनस चार molar H two S O four, H C L तो मोनोप्रोटिक है, लेकिन H two S O four तो डायप्रोटिक है। तो जितना H प्लस यहाँ पे है, यहाँ पे तो उससे ज्यादा H प्लस होगा ना भाई। ये डायप्रोटिक एसिड है, है ना, ये मोनोप्रोटिक है, ये एक से एक H प्लस दे रहा है, ये एक से दो H प्लस दे रहा है। तो जो यहाँ पे H प्लस का मोलैरिटी है, यहाँ पे H प्लस का मोलैरिटी इससे ज्यादा होगा, और अगर H प्लस का मोलैरिटी ज्यादा होगा तो पीएच तो कुछ कम आना चाहिए ना। तो आप आठ आंसर कैसे बोल, बोल सकते हो, ठीक है। तो पीएच यहाँ पे चार था, हमको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि पीएच चार से कम आ रहा है, that is equals to three point seven. So आठ तो आंसर वैसे भी समझ में आना चाहिए कि आउटराइटली वो गलत है, ठीक है। Let's move ahead. Next suppose करो कि मैं आपसे डी एग्जाम्पल में पूछूँ कि ten raise to the power, कि ten raise to the power minus six molar H C L, ten raise to the power minus six molar H C L, इसका पीएच बताओ। तो आप बोलोगे sir H C L strong acid है और H C L monoprotic acid है, तो जितना एच सी एल का मोलैरिटी उतना ही H प्लस का भी मोलैरिटी, तो H प्लस भी हो गया टेन की पावर माइनस सिक्स मोलर, और H प्लस अगर टेन की पावर माइनस सिक्स मोलर है, so pH will be equals to minus log लेके बहुत आसानी के साथ आप सिक्स आंसर दे सकते हो। तो यहाँ तक हमारा जीवन जो है वो बहुत अच्छे से बीत रहा है, हमें सारी बातें जो है बहुत अच्छे से समझ में आ रही हैं और सब अच्छा अच्छा चल रहा है, बहुत बढ़िया चल रहा है। तो देखिए अब यहाँ तक तो हमें बात बहुत अच्छे से समझ में आ रही है और हमें लग रहा है सब कुछ अच्छा चल रहा है and life is going good, ठीक। इसी कॉन्सेप्ट को हम लोग थोड़ा सा आगे और बढ़ाते हैं और ई पार्ट में मैं आपसे बात करने जा रहा हूं that calculate the pH of ten raise to the power minus seven molar H C L solution. इसका मुझे पीएच निकालना है। चलो भाई इसका पीएच निकालते हैं, इतना सारा हम लोगों ने निकाला है। तो now you will say sir H C L एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, I will say yes. Then you will say sir H C L monoprotic है, एक से एक एच प्लस देता है, I will say yes. फिर आप बोलोगे कि यहाँ पर अगर ऐसा है तो सर इस सोल्यूशन में H प्लस की मोलैरिटी होनी चाहिए ten raise to the power minus seven molar, क्योंकि मोनोप्रोटिक है तो एक से एक H प्लस देगा, तो H प्लस की मोलैरिटी आप टेन की पावर माइनस सेवन मोलर बोलोगे। और फिर आप बोलोगे अगर H प्लस टेन की पावर माइनस सेवन मोलर है तो पीएच होता है minus log of H plus, फिर आप इसका माइनस लॉग ले लोगे और माइनस लॉग लेके आप आंसर दे दोगे seven. Now my dear students, dear friends, this is a complete complete disaster. ठीक, क्यों?
टेन की power minus seven molar HCl solution है और आप उसका पीएच सात बोल रहे हो, एक एसिडिक सोल्यूशन का पीएच आप सेवन बोल रहे हो, सेवन तो न्यूट्रल वाटर होता है, तो एक एसिडिक सोल्यूशन का पीएच सेवन कैसे आ सकता है 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे? तो आप बोलोगे सर यहाँ तो आंसर सब सही सही आ रहा था, यहाँ क्या प्रॉब्लम थी, ये भी तो सब आंसर सही था, ठीक है। तो ये आंसर आपके यहाँ तक के बिल्कुल ठीक हैं, ये आंसर भी आपका सही है, ये भी सही है। Ten raise to the power minus six molar H C L तक का आपका आंसर बिल्कुल सही है, इन आंसर्स में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन टेन की power minus seven molar H C L का पीएच आपने सेवन अगर बोला तो आप एक कदम आगे और बढ़ो और टेन की पावर माइनस आठ मोलर एच सी एल के सोल्यूशन का फिर पीएच आप आठ भी बोल दो और टेन की power minus eight molar H C L को आप बना दो क्या, बेसिक सोल्यूशन। तो हमने मिलाया एसिड और एसिड मिलाया तो भाई पीएच तो सात से कम ही होना चाहिए ना, सात के आठ और सात और आठ पीएच कैसे हो सकता है, क्या क्या गड़बड़ हो रही है इन केसेस में, ठीक है। तो पहले तो ये बात अपने आप को समझाओ अच्छे से, बहुत अच्छे से, ठीक है, कि टेन की power minus seven molar H C L का पीएच सेवन नहीं हो सकता और टेन की power minus eight molar H C L का पीएच एट नहीं हो सकता। अगर मैंने पानी में एच सी एल मिलाया है तो एच सी एल मिलाने पर, पानी में मैंने एच सी एल मिलाया है तो एच सी एल मिलाने पर सॉल्यूशन एसिडिक है, और अगर सॉल्यूशन एसिडिक है तो it has to has to have a pH less than seven in any case. सात से ज्यादा उसका पीएच आ ही नहीं सकता, इनफैक्ट सात भी नहीं आ सकता क्योंकि सात तो न्यूट्रल का होता है, तो पीएच तो सात से कम ही होना है। तो अब क्या यहां पर इन एग्जाम्पल्स में दिक्कत आ रही है? Let us analyse this problem very very closely and it is very important for all serious IIT JEE aspirants. These are the things which differentiate a student who appears in IIT JEE versus a student who gets selected in IIT JEE. यही सब छोटे-छोटे पॉइंट्स जो है वो एक डिफरेंशिएटर क्रिएट करते हैं। तो हम लोग समझते हैं थोड़ा सा और अच्छे से कि क्या यहाँ पे समस्या हो रही है कि टेन की power minus seven molar H C L का पीएच सेवन तो पहले नहीं होगा, ये बात अपने आप को समझाओ। आंसर क्या होगा that is a different story, वो मैं तुम्हें बहुत डिटेल में समझाऊंगा, but it won't be seven, it can't be seven, it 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 never has to be seven. अगर पानी में तुमने एसिड मिलाया है, एचसीएल का सोल्यूशन है, तो अपने आप को कन्विंस करो कि वो एक एसिडिक सोल्यूशन है, and if it is an acidic solution then उसका pH has to be less than seven, ठीक है। वो सेवन और सेवन से ज्यादा तो भूल ही जाओ, इसको तो तुम बेसिक बोल दोगे अगर पीएच इसका तुमने आठ बोल दिया तो, ठीक है। तो सेवन से कम ही आंसर होना है, वो क्या होना है चलिए देखते हैं।
ऑल राइट, तो अब हम लोग चलो देखते हैं कि 10 raise to the power minus seven molar HCl के साथ प्रॉब्लम क्या है, क्यों इसका पीएच हम लोग जिस तरह से नॉर्मल तरीके से निकाल रहे हैं तो why are we not getting the right answer, right. चलो अब ध्यान से सुनना मेरी बात को। 10 raise to the power minus seven molar HCl का मुझे पीएच निकालना है, ठीक। पीएच निकालना है, इसका क्या मतलब हुआ, इनडायरेक्टली H प्लस का मोलैरिटी निकालना है। H प्लस के मोलैरिटी का माइनस लॉग अगर आप ले लो तो वही पीएच होता है, ठीक है। तो मुझे एक तरह से H प्लस की मोलैरिटी निकालना है। अब मेरे पास 10 raise to the power minus seven molar HCl का एक एक्वस सोल्यूशन है, ठीक है। इस सोल्यूशन में H प्लस की molarity coming from the SA, SA मतलब Strong एसिड, एसिड से आने वाला जो H प्लस है वो 10 raise to the power minus seven molar के बराबर है, ठीक है। एसिड से आने वाला H plus 10 raise to the power minus seven molar के बराबर है। आप बोलोगे सर ये एसिड से आने वाला क्या मतलब है, क्या कहीं और से भी H प्लस आ रहा है? ये बात आप याद करने की कोशिश करो। 10 raise to the power minus seven molar HCl में एसिड से आने वाला H प्लस 10 की पावर माइनस सेवन मोलर है। बट मुझे ये थोड़ा सा सोच के बताओ कि क्या वहाँ पर H प्लस का कोई और सोर्स है, क्या कहीं और से H प्लस आ सकता है? And yes, you are bang on the target, वहाँ पे पानी से भी तो H प्लस जनरेट होता है, क्योंकि we have studied about the self ionization और द ऑटोप्रोटोलिसिस ऑफ वाटर, ठीक है। So there will be some H plus coming from water as well, कुछ H प्लस वाटर से भी आ रहा होगा, ठीक। अभी कितना आ रहा होगा मुझे नहीं मालूम, but the first point which you need to realise is कि एक HCl के एक्वस सॉल्यूशन में the source of H plus is not the acid only. H plus सिर्फ एसिड से नहीं आ रहा है, H प्लस वहाँ पर वाटर से भी आ रहा है। तो आप नेचुरली पूछोगे सर वो तो सब केस में आ रहा होगा, तो बाकी सब पे केस में फिर क्या हुआ? अब इतने सारा आपने अभी 10 की पावर माइनस टू मोलर, 10 की पावर माइनस फोर मोलर, इतना सारा आपने किया, तो वहाँ पे पानी वाला H प्लस कहाँ गया? आप इसी केस में पानी वाले H प्लस की बात क्यों उठा रहे हो, राइट? तो देखो अगेन यहाँ पर हमारी रेस्क्यू के लिए आया, हमारी जान बचाने के लिए आया कौन? हमारी जान बचाने के लिए आया 10% अप्रोक्सीमेशन रूल। अब देखो 10% अप्रोक्सीमेशन रूल क्या है, बहुत ध्यान से सुनो। देखो क्या होता है कि जैसे मान लो ये एक स्केल है जिसमें H प्लस की मोलैरिटीज रिप्रेजेंट हो रही है, ठीक है। 10 raise to the power minus seven कहीं यहाँ है, 10 raise to the power minus six कहीं यहाँ है, 10 raise to the power minus five कहीं यहाँ है, 10 raise to the power minus eight यहाँ और 10 raise to the power minus nine यहाँ, ठीक है। इस तरह से ये स्केल नीचे जा रही है और इस तरह से ये स्केल ऊपर जा रही है, ठीक है।
अब मेरी बात सुनो ध्यान से, देखो जब न्यूट्रल वाटर जो है, प्योर वाटर, शुद्ध पानी जो बिल्कुल होता है, वो ten raise to the power minus seven mole के मोलर के रेंज में, ten raise to the power minus seven molar के रेंज में H प्लस सप्लाई करता है। ये पानी से खुद से आने वाला H प्लस होता है इन प्योर वाटर, ठीक है। अब अगर स्ट्रॉन्ग एसिड से आने वाला H plus, right, H plus coming from strong acid, अगर H plus coming from strong acid ten raise to the power minus six या फिर उससे ज्यादा है, जैसा कि इसके पहले वाले सभी एग्जाम्पल्स में हुआ था, ten raise to the power minus six, minus four, minus three, minus two, मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको बताए थे। तो अगर H plus coming from strong acid ten raise to the power minus six या उससे ज्यादा है, जैसे टेन की पावर माइनस फाइव है या टेन की पावर माइनस फोर है या टेन की पावर माइनस थ्री है, तो ऐसे केस में जो पानी से आने वाला H प्लस है वो उसके कंपैरिजन में बहुत छोटा होगा। भाई न्यूट्रल वाटर में पानी खुद कितना बनाता है, टेन की पावर माइनस सेवन, तो मान लो टेन की power minus two molar H C L है, ठीक है, टेन की power minus two molar H C L है, तो इस एच सी एल से कितना H प्लस आ रहा है, टेन की पावर माइनस टू, और न्यूट्रल वाटर में माइनस सात आता है, तो ये तो इससे टेन परसेंट से भी बहुत ज्यादा छोटा है ना। तो ऐसे केस में इस रीजन में देखो ये टेन परसेंट से ही लिमिट सेलेक्ट हो रही है ना, टेन की पावर, अ, माइनस सिक्स या उससे ज्यादा, तो टेन की पावर माइनस सिक्स का टेन परसेंट लोगे तो टेन की पावर माइनस सेवन आ जाएगा। तो अगर स्ट्रॉन्ग एसिड से आने वाला H प्लस टेन की पावर माइनस सिक्स या उससे ज्यादा है, तो in such a case the H plus coming from water can be ignored. इसके बारे में हमें कोई चिंता करने की, सोचने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो टेन की पावर माइनस सिक्स तक के हमारे जितने आंसर थे, इसका पीएच मैं दो ही बोलूंगा, माइनस थ्री मोलर एचसीएल का पीएच मैं तीन ही बोलूंगा, माइनस टेन की power minus four molar HCl का पीएच मैं फोर ही बोलूंगा। तो यहां तक के तो मेरे आंसर बहुत ही सही थे। लेकिन ten raise to the power minus seven molar HCl, अब तो एचसीएल भी उसी रेंज में आ गया जिस रेंज में पानी होता है। तो एचसीएल जब उसी रेंज में आ गया जिस रेंज में पानी होता है, तब फिर तो आप पानी वाले H प्लस को नहीं इग्नोर कर सकते ना भाई। अगर एचसीएल से आने वाला H प्लस बहुत बड़ा था तब तो आप पानी वाले को छोड़ दो, इस, इस रीजन में H plus coming from strong acid अगर इससे ज्यादा है तब पानी वाले को मत कंसिडर करो, उसे इग्नोर कर दो। लेकिन अगर H plus coming from strong acid, H plus coming from strong acid ten raise to the power minus six से लेकर के टेन की पावर माइनस एट इस इंटरवल में लाई करता है, then the H plus coming from H two O.
Needs to be considered. यहां पर हमें H plus coming from water को ऐड करना पड़ेगा। हम यहां पे H plus coming from water को इग्नोर नहीं कर सकते और हम इसका पीएच 7 नहीं बोल सकते, ठीक है। अब इसके नीचे क्या होगा, इसके नीचे मैं आपको थोड़ी देर बाद बताता हूं, बट पहले मैं इस वाले केस को कंसिडर करता हूं, ठीक है। तो अब सुनो बात को ध्यान से। तो अब सपोज करो कि मुझे 10 raise to the power minus seven molar H C L का पीएच निकालना था, तो मैंने यहां पर बोला कि H plus coming from strong acid जो है वो हो गया 10 की पावर माइनस सेवन मोलर। लेकिन ये तो सिर्फ एसिड वाला H plus है, यहां पे अभी पानी वाला H plus भी बचा हुआ है, ठीक। तो पानी से भी कुछ H plus आ रहा होगा, वो भी मुझे कंसिडर करने की जरूरत पड़-, पड़ेगी यहाँ पे, ठीक है। तो अब 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे सारी पढ़ाई हम लोग करते हैं। तो H plus coming from water, H plus coming from water, ये मैं कितना जोड़ लूं भाई, H plus coming from water कितना हो जाएगा? आप बोलोगे सर वाटर डिसोसिएट करता है 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर, आपने बताया था कि भाई वाटर का डिसोसिएशन, वाटर का डिसोसिएशन कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। और आपने बताया था कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर H plus जो है वो 10 की पावर माइनस सेवन मोलर होता है और जो OH माइनस है वो भी 10 की पावर माइनस सेवन मोलर होता है। This was for pure water at 25 degree centigrade, ठीक है। तो आपने बोला कि भाई HCl से जो H plus आ रहा है वो 10 की पावर माइनस सेवन मोलर हो गया और वाटर से जो H plus आ रहा है वो भी आपने बोला 10 की पावर माइनस सेवन मोलर हो गया, ठीक। अब फिर से यहां पे एक बड़ा ही क्रिटिकल और इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग पॉइंट, क्या हम सीधे-सीधे पानी से आने वाले H plus को 10 की पावर माइनस सेवन मोलर बोल सकते हैं? क्या ये बात पूरी तरह से सही है? नहीं, पूरी तरह से तो नहीं सही है। क्या गड़बड़ है इसमें? गड़बड़ ये है कि ये जो 10 की पावर माइनस सेवन मोलर होता था, 10 की power minus seven molar water में था, this was in pure water, उसमें कुछ मिलाया नहीं गया था। अभी तुमने HCl मिला दिया है और अगर तुमने HCl मिला दिया है तो HCl से आने वाला H plus, HCl से आने वाला H plus इस इक्विलिब्रियम पर लगाएगा, जिसको हम लोग बहुत दिनों से एक नाम देते आ रहे हैं कॉमन आयन इफेक्ट। इस इक्विलिब्रियम पर लगाएगा common ion effect. Due to this ये इक्विलिब्रियम बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा, क्योंकि HCl तो एक Strong एसिड है, तो उससे आने वाला H plus इस पे कॉमन आयन इफेक्ट लगाएगा। ये इक्विलिब्रियम बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा और अगर ये इक्विलिब्रियम बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा तो इस वजह से पानी से आने वाला H plus टेन की पावर माइनस सेवन तो नहीं रहेगा, उससे हंड्रेड परसेंट कुछ कम होगा। लेकिन फिर भी ऑब्जेक्टिव सवालों में एक रफ आंसर एस्टिमेट करने के लिए, एक गेस करने के लिए हम एक बार के लिए इसको टेन की पावर माइनस सेवन मोलर हमने इसे मान लिया कि let us से ये टेन की पावर माइनस सेवन मोलर है। Still at the back of our mind हमें ये बात पता है कि ये हंड्रेड परसेंट सही बात नहीं हो रही है, क्योंकि HCl से जो H plus आ रहा है वो इस पर कॉमन आयन इफेक्ट लगाएगा और इस इक्विलिब्रियम को पीछे ले जाएगा। तो पानी से आने वाला H plus तो टेन की पावर माइनस सेवन से हंड्रेड परसेंट कुछ कमी होने वाला है, बट फिर भी मैंने उसे एक बार के लिए टेन की पावर माइनस सेवन मान लिया। बहुत बार प्रॉब्लम्स में ऐसा भी होगा कि प्रॉब्लम्स में बोला जाएगा कि ignore the common ion effect on water, ठीक, ignore the common ion effect on water. कई बार ये सवाल की लैंग्वेज ही हो जाएगी, पानी पर कॉमन आयन इफेक्ट इग्नोर कर दो। तो पानी पे कॉमन आयन इफेक्ट इग्नोर करने का मतलब क्या होता है कि तुम ये मानो कि HCl के आने की वजह से पानी के इक्विलिब्रियम पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा, और पानी के इक्विलिब्रियम पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा, इसलिए H plus का मोलैरिटी हम लोग H plus coming from पानी, H plus coming from water का मोलैरिटी हम लोग टेन की पावर माइनस सेवन मोलर ले सकते हैं। लेकिन ये तभी ले पाएंगे जब हम कॉमन आयन इफेक्ट को इग्नोर कर रहे हों, राइट। तो कई बार प्रॉब्लम्स में इस तरह का स्टेटमेंट लिख दिया जाता है कि ignore the common ion effect on water. तो ignore the common ion effect on water का मतलब यह है कि तुम पानी से आने वाले H plus को टेन की पावर माइनस सेवन मोलर के बराबर मान लो, ठीक। अब अगर तुमने ऐसा कर दिया तो H plus total जो मोलैरिटी है माइनस टेन की पावर माइनस सेवन यहां से, टेन की पावर माइनस सेवन पानी से, तो H plus की टोटल मोलैरिटी हो जाएगी टू इंटू टेन की power minus seven molar. And if this the total molarity of H plus, तो इसमें बड़े आराम से तुम माइनस लॉग लेकर पीएच निकाल सकते हो, जो कि सेवन माइनस लॉग ऑफ टू के बराबर हो जाएगा। लॉग टू हमें अच्छी तरह मालूम है जीरो पॉइंट थ्री होता है, so my answer will be six point seven. But my dear friends, ये एक अप्रॉक्सीमेट आंसर है, लेकिन इस अप्रॉक्सीमेट आंसर को निकालने के भी बड़े फायदे हैं। क्या फायदे हैं भाई? फायदा ये है कि मुझे पता चल गया कि पीएच जो है वो सिक्स पॉइंट सेवन अप्रॉक्सीमेटली आ रहा है। अब अगर मैं एग्जैक्ट पीएच की बात करूं, अगर मैं हंड्रेड परसेंट एग्जैक्ट कैलकुलेशन करूं, वो हंड्रेड परसेंट एग्जैक्ट कैलकुलेशन कैसे करना है ये भी मैं तुम्हें नेक्स्ट स्लाइड में बताने जा रहा हूं। बट अगर मैं हंड्रेड परसेंट एग्जैक्ट कैलकुलेशन की बात करूं, अभी मेरे पास ये सिक्स पॉइंट सेवन आया है, मुझे मालूम है कि जो एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है वो pH will be slightly more than six point seven, ठीक है, वो सिक्स पॉइंट सेवन से बड़ा होगा। तुम बोलो सर आप कैसे समझ गए? तो देखो, मैंने पानी से आने वाला H plus ten की पावर माइनस सेवन मान लिया है, मैंने कॉमन आयन इफेक्ट को इग्नोर कर दिया है, लेकिन एक्चुअल में तो कॉमन आयन इफेक्ट लगेगा। कॉमन आयन इफेक्ट लगेगा तो उसकी वजह से पानी से आने वाला H plus ten की पावर माइनस सेवन से कुछ कम होगा। अगर कॉमन आयन इफेक्ट लगेगा तो उसकी वजह से पानी से आने वाला H plus ten की पावर माइनस सेवन से कम होगा। अगर पानी से आने वाला H plus ten की पावर माइनस सेवन से कुछ कम होगा तो टोटल H plus भी इससे कुछ कम आएगा, और H plus अगर कम आएगा तो पीएच बढ़ जाएगा, क्योंकि पीएच तो डिक्रीजिंग फंक्शन होता है, ठीक। तो टोटल H plus definitely इससे कम होने वाला है, और अगर इससे कम होने वाला है तो पीएच 6.7 से कुछ ज्यादा ही होने वाला है, और 7 से तो किसी भी हालत में कमी होगा क्योंकि एसिडिक सोल्यूशन है। तो मुझे एक रेंज मिल गई ना, ये एडवांटेज हुआ। तो जैसे मान लो मैंने 6.7 निकाल दिया, अब मुझे, मुझे आंसर जो है उसमें ऑप्शंस में 6.7 से 7 के बीच में एक ही आंसर दिख रहा है। तो अगर एक ही आंसर दिख रहा है तो मैं खट से उस आंसर को टिक कर दूंगा एंड मैं एक्चुअल कैलकुलेशंस की चिंता में नहीं पड़ूंगा। लेकिन कभी ऐसा ऑप्शन आ गया कि मुझे चारों आंसर 6.7 से 7 के बीच में दिख रहे हैं, all four options are between 6.7 and 7, इससे इसके बीच में दिख रहे हैं, तब यहां पे मुझे एग्जैक्ट कैलकुलेशंस कैरी आउट करने पड़ेंगे। और वो एग्जैक्ट कैलकुलेशंस भी कैसे करते हैं ये मैं आपको सिखाऊंगा। एग्जैक्ट पीएच आप निकालोगे तो एग्जैक्ट पीएच इसका 6.8 आता है। ये ध्यान रखना, ये एक अप्रोक्सीमेट है क्योंकि तुमने पानी वाले को 10 की पावर माइनस सेवन माना है, जो पूरी तरह से सही बात नहीं है, क्योंकि पानी पे कॉमन आयन इफेक्ट लगेगा और उससे पानी से आने वाला H plus hundred percent ten की पावर माइनस सेवन से कुछ कम ही होगा। 10 की पावर माइनस सेवन तो न्यूट्रल वाटर में होता था, अब पानी में HCl मिलाओगे तो H plus जो है HCl वाला वो इसको पीछे शिफ्ट करा देगा due to common ion effect, ठीक है। तो इसमें एग्जैक्ट कैलकुलेशन करना है, कैसे करना है we will see in the next slide. और फाइनली हम लोग इस लास्ट पॉइंट के बारे में अगर बात करें तो अगर H plus <clears throat> coming from strong acid 10 की पावर माइनस एट या फिर उससे भी कम होने लगे, ठीक है। तो अब देखो 10 की पावर माइनस सेवन तो पानी से ही आ रहा था और एसिड से जो है वो 10 की पावर माइनस एट से भी नीचे जाने लगे। जैसे मान लो मैं बोलूं कि बेटा 10 की power minus ten molar H C L का पीएच निकालो, तो तुम्हें ऐसे खुद सोचना चाहिए कि मान लो हमारे पास एक बहुत बड़ी टंकी, उसमें हजारों लीटर पानी है, है ना, जिससे पूरे मोहल्ले का जो है पूरे एरिया का पानी सप्लाई होता है, जो म्युनिसिपैलिटी वाली बड़ी बड़ी टंकीज होती हैं, जल निगम वाली, ठीक है। और तुमने क्या काम किया कि तुमने जाके उसमें ड्रॉपर से एक ड्रॉप एच सी एल मिला दिया और फिर तुम खुश हो गए कि एसिड बन गया, एसिड बन गया। तो ये एसिड वैसिड थोड़ी ना बना है भाई, तुमने हजारों हजार लीटर पानी में तुमने एच सी एल का एक ड्रॉप मिलाया, 10 की पावर मान लो मैं बोल लूँ 10 की power minus ten molar H C L, अब 10 की power minus ten molar HCl, ये एक HCl की तौहीन है भाई, वो HCl उसमें है ही नहीं एक तरह से देखो तो, that is, that is plain, that is basically just water, right? Are you getting my flow? तो वो 10 की power minus nine molar HCl, 10 की power minus ten molar HCl, अब लिखने को पेपर पे तुम कुछ भी लिख दो, 10 की पावर माइनस बीस मोलर HCl। अब 10 की पावर माइनस बीस molar HCl is not HCl, it is, it is just water basically, right? तो <clears throat> अगर Strong एसिड से आने वाले H प्लस की मोलैरिटी इससे भी कम होने लगे तो हमको ऐसे समझाना है अपने आप को कि भाई ये, ये एसिड नहीं है, ये, ये पानी है, उसमें हजारों हजार लीटर में एक आध ड्रॉप HCl अगर मिला दोगे तो इससे वो एसिड सोल्यूशन नहीं बन जाएगा, वो पानी रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि अगर इससे नीचे जाने लग जाए H plus coming from Strong acid, तो हम लोग इस एसिड वाले H प्लस को इग्नोर कर देंगे, कह देंगे अब तुम्हारा बेटा कोई काम नहीं है, तुम ही को इग्नोर कर देते हैं, और इसको पानी मान के इसका पीएच जो है वो रफली जो है साथ ही बोल देते हैं, उससे ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे तुम बोलो कि 10 की power minus ten molar HCl का पीएच क्या होगा, तो 10 की power minus ten molar HCl का पीएच मैं निकालने की जरूरत भी नहीं समझूँगा, मैं बोल दूँगा बेटा 10 की power minus ten molar HCl is not HCl, it is just water, so it will have a pH of 7 only, right? तो this is how we <clears throat> learn the very important point कि कब हमें पानी वाला जोड़ना है, कब नहीं जोड़ना है, और जब जोड़ना है तो कैसे जोड़ना है। तो ये एक अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन है। नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको एग्जैक्ट इसका पीएच कैसे निकाला जाता है ये भी सिखाने जा रहा हूं।